हेलो Class11 स्टूडेंट्स, आपको याद ही है कल हमने third chapter Discovering Tut:The saga continues ये स्टार्ट कर लिया था। आज चलिए हम आगे चैप्टर पढ़ते हैं। तो आपको याद ही होगा कि हमने ये देखा था कि कार्टर पूरी कोशिश कर रहा था कि किसी तरह से टट की जो ममी है उसको उसके कॉफिन से बाहर निकाल लिया जाए, और इसके लिए उसने रेजिन को थोड़ा सा लूज़ करने के लिए धूप में रख दिया था उसकी बॉडी को, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ। अंत में उसने ये फ़ैसला लिया कि वो खुरच कर जो बॉडी है उसको बाहर निकालेगा और तभी नीचे से खुरचेगा तभी बॉडी बाहर निकल पाएगी। चलिए आगे देखते हैं। जब उससे ये पूछा गया कि उसने ऐसा क्यों किया तो in his defence Carter really had little choice. हालाँकि अपने को बचाने के लिए कार्टर के पास कोई और चॉइस नहीं थी। If he had he hadn't cut the mummy mummy free, thieves most certainly would have circumvented the guards and ripped it apart to remove gold. और uh, अगर उसने uh, वहाँ से कॉफिन में से निकाला नहीं होता मम्मी को तो शायद चोर जो है उसके अंदर घुस जाते, जो कब्रगाह जहाँ पर उसकी कब्र रखी हुई थी, जहाँ पर उसका कॉफिन रखा हुआ था, वहाँ गार्ड को बुद्धू बना के या धोखा देकर अंदर घुस जाते और सारे सारा सोना जो ताबूत के के आसपास रखा गया था कि आफ्टर लाइफ में टट को उसका इस्तेमाल करना होगा, उसको वो चुरा कर ले जाते। In Tut's time the royals royals were fabulously wealthy. Tut के टाइम में जितने रईस लोग होते थे, बहुत बहुत उनके पास धन संपत्ति, सोने हीरे जवाहरात हुआ करते थे। एंड दे थॉट और hoped they could take their riches with them. और उनको ये उम्मीद थी कि, या वो ये सोचते थे कि मरने के बाद वो अपने साथ सारी चीज़ें लेकर चले जाएँगे, यानी उनके पास जितना धन संपत्ति है वो उसको ले जा सकेंगे। For his journey to the great beyond, uh, King Tut was lavished with glittering goods, precious collars, inlaid necklaces and bracelets, rings, amulets, ceremonial aprons and uh, sandals, uh, sheaths for the for his fingers, toes, and now uh, iconic inner coffin and mask, all of pure gold. यही वजह है कि उसकी मृत्यु के बाद जो उसकी यात्रा शुरू होने वाली थी उसके लिए टट टट के के साथ बहुत सारी चीज़ें, किंग टट थे, उनके साथ बहुत सारे हीरे जवाहरात और उनके इस्तेमाल की चीज़ों को रखा गया था, जिनमें जेवर गहने भी थे जैसे बहुत चमकदार सामान सब प्रेसस कॉलर जो गले में पहनते हैं इन नेकलेस नेकलेस थे, ब्रेसलेट थे जो हाथों में पहना जाता है, रिंग, एमुलेट्स, सेरेमोनियल एप्रन, कपड़े और उसके बाद सैंडल भी, शीट्स फॉर his finger, आपने देखा होगा राजा महाराजाओं को उंगलियों को छिपाने के लिए उसके ऊपर से कवर गोल्ड की होती है वो लगाई जाती थी, पैरों के ऊपर भी लगाई जाती थी। Now iconic inner coffin, और उसके बाद इनर कॉफिन जो पूरे गोल्ड का था, मास्क जो था, ये सब के सब प्योर गोल्ड का था, ऑल ऑफ प्योर गोल्ड, और ये सभी चीज़ें सोने की थी। To separate Tut from his adornment, Carter's man removed the mummy's head and severed nearly every major joint. और इन सबसे टट को अलग करने के लिए, कॉफिन में तो उसका उनकी बॉडी बिल्कुल ये हो गई, सीमेंटेड हो गई थी, तो उसे निकालने के लिए और इन सब चीज़ों को हटाने के लिए जितने जेवर गहने थे वो सब कार्टर के लोगों ने क्या किया कि मम्मी के सिर को हटाया, फिर उसके बाद लगभग हर उसके शरीर के हर जॉइंट को उन्होंने हला हिला दिया था बिल्कुल। वंस they had finished, उसके बाद जब ये सब सारा काम उन्होंने कर लिया, they reassembled the remains on the layer of sand in a wooden box with a padding that concealed the damage and damage the bed where Tut now rest. और उसके बाद क्या हुआ, ये सब चीज़ें हटाने, गोल्ड वाली कॉफिन जो थी उसको हटाने के बाद उससे मिलती जुलती जो थी एक, जैसे पहले उसको रखा गया था उसके अंदर, कॉफिन के अंदर, उसी तरह से मिलता जुलता हुआ एक वुडन लकड़ी के बॉक्स के अंदर ये डालकर, रेत डालकर और फिर कुछ पैड बनाकर, ताकि जो बॉडी में क्या डैमेज हुआ है लोगों को देखकर पता ना चले, इसलिए ये सब इंतज़ाम करने के बाद टट को उसके ऊपर लिटा दिया गया, जैसा कि अब हम देख रहे हैं। यानी ज़ाही हवास ने जब ये बात चर्चा की तब उन्होंने बताया कि आज की जो स्थिति है टट की वो कार्टर द्वारा की गई है, कार्टर ने उसको कैसे लिटाया था वो है क्या हुआ। Archaeology has changed substantially in the intervening decades. लेकिन समय के अनुसार क्या होता है, आर्कियोलॉजी में भी में लोगों की सोच में फ़र्क आने लगता है, आर्कियोलॉजी में भी लोग अलग तरीके से सोचना शुरू कर देते हैं। Focusing less on treasure, more on fascinating detail of life. अब लोग उतना क्या खजाना उसके साथ था, उसके कब्र में, इस पर लोगों का ध्यान कम और ज़्यादा इंटरेस्ट उनके डिटेल लाइफ के बारे में डिटेल पाने में है लोगों का। Intriguing mystery of his of death और कैसे कैसे हर समय तरीके से उनकी डेथ हुई है, ये जानने के लिए लोगों में ज़्यादा इंटरेस्ट था। It also uses more sophisticated tool अब तो आपको पता ही है, हमारे पास बहुत ही जटिल मशीनें आ गई हैं जिससे बहुत सारी जानकारी ली जा सकती है। Including medical technology medical technology में भी अब बहुत ज़्यादा बदलाव आ गया है। In 1968 more of uh, more than 40 years after Carter's discovery 1968 में भी uh, लगभग 40 वर्ष के बाद कार्टर ने जब उनके uh, इसको कब्र को ढूंढा था उसके 40 वर्ष के बाद भी एक क्या हुआ था एक एनाटॉमी के प्रोफेसर थे एक्सरे द ममी उन्होंने उस टट की ममी को का एक्सरे निकाला था। रिवील्ड अ स्टार्टलिंग फैक्ट और उस एक्सरे में बड़ी चौंकाने वाली बातें थीं। Beneath the resin that cakes his chest उस रेजिन के ठीक नीचे जहाँ पर उनका चेस्ट है चेस्ट के ऊपर ही वो रेजिन लगाई गई थी ना तो उसके नीचे जो चेस्ट था उनका his breast bone and the front rib are missing उन्होंने पाया कि उस, उस उनका ब्रेस्ट बोन जो होता है वो और आगे की रिब जो होती है वो वो गायब है। एक्सरे में उनको ये दिखाई दिया था। Today diagnostic imaging imaging can be done with the computed tomography अब तो आप कंप्यूटेड टोमोग्राफी या सीटी जो जिसको कहा जाता है सीटी स्कैन वो आप कर सकते हैं और बहुत सारी फ़ोटो ले सकते हैं। By which hundred of X-ray in cross section are put together like slices of bread to create a three dimensional virtual body. अब क्या होता है सीटी स्कैन में कि आप एक्सरे ले लेते हैं और एक के बाद इतनी फ़ोटो आती है, सैकड़ों फ़ोटो आ जाती है, जिसको आप बाद में एक साथ करके चाहे तो थ्री डायमेंशनल वर्चुअल बॉडी आप बना सकते हैं उसका। What picture जो होती है वर्चुअल बॉडी की पिक्चर बन जाती है। What more would C T scan reveal of Tut इससे ज़्यादा और क्या सी टी स्कैन से पता लगाया जा सकता है था टट के बारे में than the x-ray x-ray की तुलना में सीटी स्कैन से भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल सकती थी। अब उससे ज़्यादा आपको और क्या जानकारी मिल सकती है। And could it answer two of the biggest question still lingering about him? X-ray और सीटी स्कैन इन दोनों को करने के बाद दो एक बहुत ही बड़े प्रश्न जो लोगों के मन में आ रहे थे, इधर उधर घूम रहे हैं ये प्रश्न दिमाग में, ये वो क्या था? How did he die, वो कैसे मरे? क्या इस प्रश्न का जवाब सीटी स्कैन और एक्सरे से मिल जाएगा? And how old was he at the time of his death, और जब उनकी मृत्यु हुई उस समय उनकी उम्र क्या थी? क्या इन दोनों प्रश्न का उत्तर मिल जाएगा सीटी स्कैन और ये करके, एक्सरे करके? King Tut's demise was a big event. उस समय जब किंग टट की मृत्यु हुई थी एक बहुत बड़ी घटना थी। इवन बाय रॉयल स्टैंडर्ड्स, ये एकदम अगर राजसी इसके नज़रिए से भी आप देखो कि जो ख़ानदान था उनका, उसके लिए भी एक बहुत बड़ी घटना थी। He was last of his family line. वो जो राजा का जो एक ये चलता है सीरीज, ये चलता है कि पिता के बाद बेटा, बेटा के बाद पोता, इस तरह से ख़ानदान, ख़ानदान के अनुसार पूर्वजों के हिसाब से चलेगा सब कुछ। तो वैसे में क्या था, फैमिली लाइन में वो आखिरी थे। And his funeral was the death rattle of a dynasty. एक तरह से समझिए कि उस डायनेस्टी के ख़त्म की घोषणा थी, है ना, ख़त्म होने की घोषणा थी। एक, एक फुसफुसाहट आ गई थी कभी इनकी डायनेस्टी ख़त्म हो जाएगी, इनका राज ख़त्म हो जाएगा। But the particulars of his passing away and its aftermath was unclear. लेकिन ख़ास तौर पे उनके बारे में जानकारी, कैसे उनकी मृत्यु हुई और उसके बाद क्या हुआ, ये सब बिल्कुल साफ नहीं है। Amenhotep third, Tut's father और grandfather was a powerful pharaoh. Amenhotep three जो थे वो टट के पिता थे या ग्रैंडफादर थे, जो भी थे, एक पावरफुल फेरो थे who ruled for almost four decades at the height of eighteen centuries golden age. जिस समय इजिप्ट में एटीन सेंचुरी में गोल्डन एज चल रहा था, उस समय इन्हीं का शासन था और लगभग चालीस साल तक उन्होंने वहाँ पर शासन किया। यानी एमेनोटॉप एमेनोटेप थ्री जो थे वो चालीस वर्ष तक वहाँ के शासक रहे और इस समय को एटीन सेंचुरी में गोल्डन एज माना जाता है इजिप्ट में। His son Amenhotep four Amenhotep four succeeded him. उसके बाद उनका बेटा एमेनोटॉप फोर गद्दी पर बैठे। Initiated one of the strange periods of the history ancient Egypt. और उस समय एक विचित्र डायनेस्टी की शुरुआत हुई पूरे प्राचीन इजिप्ट में। The new pharaoh promoted the worship of the Aten the sun disc change his name to Akhenaten और सर्वेंट ऑफ the Aten. यहाँ जो नए फेरो आए उन्होंने जो एक एथेन गॉड है उसकी जो जो सन डिस्क कहा जाता है उसको, उन्होंने उसकी पूजा करनी शुरू कर दी और अपना नाम भी बदल के अखिनातन कर लिया। और सर्वेंट ऑफ एथेन, अखिनातन का का अर्थ होता है एथेन का सेवक। And move the religious capital from old city of Thebes to the new city of Akhenaten, known now as Amarna. और उन्होंने क्या किया, अपना धार्मिक राजधानी जो है पुराने शहर से थीब्स से बदलकर नया शहर अखिनातन में कर दिया था, जो आज के अमारना के पास है, जिसको आज हम अमारना के नाम से जानते हैं। He, he further shocked the country by attacking Amun, a major god. उसके बाद उन्होंने एक और बहुत ही सदमा देने वाला काम किया। वो क्या था, उन्होंने अमुन जो उस समय के सबसे बड़े देवता थे उनके ऊपर आक्रमण किया। स्मैशिंग his images, जहाँ जहाँ उनकी मूर्ति थी उन सबको तोड़ दिया। क्लोजिंग his temple, और उनके मंदिर को भी बंद करवा दिया। It must have been a horrific time, said uh, Ray Johnson, director of University of uh, Chicago Research Center in Luxor, the site of ancient Thebes. और एक एक डायरेक्टर जो कि United University of sorry University of Chicago Research Center Luxor में है, और यह ये वो साइट है एंशिएंट थीब्स का। उनका कहना है कि ये वक्त जो सचमुच इजिप्ट के लिए बहुत ही भयानक समय रहा होगा। The family that had ruled for century was coming to an end. वो परिवार जिसने कई शत शतकों तक यहाँ पर शासन किया था वो ख़त्म होने वाला था। And then Akhenaten went a little wacky. एक कारण था कि अखिनातन जो है थोड़ा सा आ, मतलब सनकी जैसा हो गया, मतलब क्या कहें मजाकिया टाइप का हो गया था। आफ्टर अखिनातन डेथ, जब अखिनातन की मृत्यु हो हो गई, a mysterious ruler named Smenkhkare appeared briefly. ये जो एक बहुत ही रहस्यमयी शासक आया, वो बहुत कम समय के लिए यहाँ पर शासन उसने किया। Excited with hardly a trace, हालांकि उसकी अब कोई निशान हमें नहीं मिलती, उनके बारे में ज़्यादा कुछ नहीं मिलता इनके बारे में, स्मेन खरे। और then a very young Tutankhamen Tutankhaten took the throne. उसके बाद फिर ये नौजवान राजा जिसका नाम तूतन खातेन है वो गद्दी पर बैठा। King Tut as he widely known today, आज हम उसे उस सारे विश्व में उसका नाम किंग टट के रूप में ज़्यादा प्रसिद्ध है। The boy king soon change his name to Tutankhamun और इस लड़के ने जो नौजवान लड़का था राजा, उसने अपना नाम बदल लिया और अपना नाम तूतन खा, खामुन रख लिया। लिविंग इमेज ऑफ़ अमुन, इसका अर्थ होता है living image of Amun. And oversaw restoration of the old ways और इनके आते ही उन्होंने जो पुराना तरीका, जो पहले सब न, नए फेरो ने जो सब कुछ नष्ट कर दिया था अखिनातन ने, उसको दोबारा से उस उसने उन्होंने स्थापित करना शुरू कर दिया। He reigned for about nine years और करीब नौ वर्ष तक इनका शासन चला एंड then died unexpectedly और फिर अचानक इनकी किसी ने उम्मीद नहीं की थी, मृत्यु हो गई। Regardless of his fame and the speculation about his fate हालाँकि इनको बहुत फेम भी बहुत मिला है और लोग इसके बारे में बहुत तरह तरह की कल्पना भी करते रहते हैं। Tut is one mummy among many in Egypt Tut की मम्मी जो है एक नहीं है, ऐसी बहुत सारी मम्मी हैं। How many कितनी हैं? नो वन नोज़ किसी को पता नहीं है कितनी है इस तरह की mummy. The Egyptian mummy project which began in inventory in the late 2003 Egypt का ये ममी प्रोजेक्ट जो है, वो जब पहली ममी मिली थी 2003 में, तब से चल रहा है। हैज़ रिकॉर्डेड ऑलमोस्ट 600 अब तक 600 ममीज़ निकाली जा चुकी हैं so far and still counting और अभी भी निकल रही हैं, लोग गिन ही रहे हैं, कितने निकलेंगे मालूम नहीं। The next phase scanning the mummy was portable CT, uh, CT machine donated by National Geographic Society and Siemens uh, और it manufacturer. और उसके बाद क्या हुआ कि अब अगले फ़ेज़ में स्कैनिंग जब की जाएगी ममीज़ की तो एक पोर्टेबल सीटी स्कैन मशीन लाई गई जो कि नेशनल ज्योग्राफिक सोसाइटी, आपने नाम सुना होगा नेशनल ज्योग्राफिक का, आप देखते हैं उसमें सीरियल वगैरह, है ना? तो नेशनल ज्योग्राफिक ने ये दान में इनको ये CT scan, portable CT scan, जिसको आप कहीं आसानी से एक जगह दूसरी जगह ले जा सको, वो वैसी मशीन है जिसको नेशनल ज्योग्राफिक ने इनको दान में दी है ताकि ये ममीज़ की सीटी स्कैन कर सकें। और सीमेन कंपनी जो है, जर्मन कंपनी है एक इंजीनियरिंग वर्क्स का, ये और इन लोगों ने मिलकर इनको इस इन ममीज़ के जो सीटी स्कैन करने के करने का जो इन, इनका प्रोग्राम है उसमें सहयोग किया है। It's manufacturer, इन्होंने ये सीटी स्कैन इन्होंने इस सीमेंस कंपनी ने ही बनाई है। King Tut Is one of the one of the first mummies to be scanned. और किंग टट की मम्मी किंग टट इसलिए ज़्यादा पॉपुलर हो गए हैं क्योंकि इनकी मम्मी पहली मम्मी है जिसका सीटी स्कैन होने वाला है। In death as in life moving regally ahead of his countrymen. मरने के बाद भी राजा जैसे राजा को प्रथम स्थान दिया जाता है ना, तो चूँकि ये राजा थे इसलिए इतनी सिक्स हंड्रेड ममीज़ का होने वाला है ये सीटी स्कैन मिली है, सिक्स हंड्रेड तो मिल गई हैं, अभी सीटी स्कैन होगा एक एक करके, लेकिन राजा से ही शुरुआत हुई है स्कैनिंग की, है ना। जैसे लग रहा है कि अपने देश के सभी नागरिकों से सबसे आगे राजा ही हैं यहाँ पर भी मृत्यु के बाद भी, ठीक है। So in the next class will continue with the chapter. आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है आप इसे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और शेयर भी करें ताकि दूसरे बच्चे भी इस इस वीडियो का फ़ायदा उठा सकें और अपनी प्रॉब्लम भी बताएं ताकि मैं कुछ सॉल्यूशन ढूंढ सकूं उसका। Thank you very much.